Micro small and medium enterprises, Hindi में कहते हैं सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग, उद्योग अथवा उद्यम, दोनों शब्द प्रयोग होते हैं। करीब करीब 6.34 करोड़ लघु उद्योग हैं भारत में, 2018-19 का पिछले वर्ष का आंकड़ा है उसके मुताबिक। और ये बिजनेसेस, छोटे व्यापारी, करीब करीब 12 करोड़ लोगों को रोजगारी देते हैं। तो 130-35 करोड़ के देश में 12 करोड़ को रोजगारी देने वाला सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हुआ। और अगर खेती और लघु उद्योग दो ही को पकड़ लें तो भारत की इकोनॉमी की पूरी बैकबोन आ जाएगी उसी में। कितनी ज़रूरी है ये एमएसएमई हमारी अर्थव्यवस्था के लिए। करीब 45% मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट भारत का जितना भी उत्पादन होता है वो एमएसएमई से आता है। 40% का एक्सपोर्ट ये लघु उद्योग करते हैं और 30% की जीडीपी ये लोग इकट्ठा करते हैं। तो इन इन लोगों इन इन व्यापारियों के लिए पैकेज आया हुआ है। और सबसे पहली चीज़ जो गवर्नमेंट ने की वो की इनकी डेफिनेशन रिवाइज की। कई वर्षों से डिमांड चल रही थी कि एमएसएमई की डेफिनेशन रिवाइज की जाए। दो सालों से तो Modi Govt की ही डेफिनेशन रिवाइजिंग की प्रोसेस चल रही थी। तो पुरानी डेफिनेशन जो थी वो दो क्राइटेरिया के बेसिस, वो दो अलग अलग सेक्टर्स पे थी, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की अलग, सर्विस सेक्टर की अलग, और उसमें केवल इन्वेस्टमेंट क्राइटेरियन हुआ करता था। माने आपने पूंजी निवेश, आपका कैपिटल इन्वेस्टमेंट कितना है, कितने पैसे आपने बिजनेस में लगाए हुए हैं, इन्वेस्टेड हैं, तो केवल उसी पे उसी पे बेस्ड था ये। तो उदाहरण के तौर पे माइक्रो यूनिट में इन्वेस्टमेंट था, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, अगर आपकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है तो उसका सूक्ष्म उद्योग की डेफिनेशन थी 25 लाख से कम का इन्वेस्टमेंट, और सर्विस सेक्टर की डेफिनेशन थी 10 लाख से कम इन्वेस्टमेंट। अब अगर आप देखे देखा जाए तो 10 लाख से कम में शहरों में तो कोई प्रॉपर्टी नहीं मिलती। माने अगर आपकी दुकान है, ऑफिस है, तो आप माइक्रो यूनिट के लिए तो क्वालिफाई करोगे नहीं। तो किनको फ़ायदा मिलता था इस डेफिनेशन से? गांव के बिजनेसेस को, छोटे शहरों, ए, एक एकदम बहुत छोटे शहरों के बिजनेसेस को, या फिर अगर आपकी प्रॉपर्टी रेंट पे है तो, अगर आप उस प्रॉपर्टी के ओनर नहीं है तो तो हो सकता है 10 लाख से कम का इन्वेस्टमेंट हो आपका। आ, इसका एक नुकसान हुआ मुद्रा योजना में। मुद्रा योजना जब लॉन्च की गवर्नमेंट ने, वो थी केवल माइक्रो यूनिट्स के लिए। तो इसके लिए जो लोन के 10 लाख से ऊपर सर्विस सेक्टर में और 25 लाख से ऊपर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जिनका इन्वेस्टमेंट था वो एलिजिबल नहीं थे इनके। खैर गवर्नमेंट का तब टारगेट वही लोग थे।
तो अभी क्या किया इन्होंने, दो दो चेंजेस किए। सबसे पहला मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज वाला डिस्टिंक्शन हटा दिया, दोनों के लिए सेम क्राइटेरियन वो है। और दूसरा किया इन्वेस्टमेंट प्लस टर्नओवर, दोनों क्राइटेरिया कर दिए। तो माइक्रो यूनिट के लिए, सूक्ष्म यूनिट के लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए एक करोड़ से कम और टर्नओवर होना चाहिए पाँच करोड़ से कम। स्मॉल के लिए, लघु उद्योग के लिए इन्वेस्टमेंट की लिमिट की है दस करोड़ और टर्नओवर की लिमिट की है पचास करोड़। और मीडियम के लिए इन्वेस्टमेंट की लिमिट की है बीस करोड़, टर्नओवर की है सौ करोड़। हालांकि इंडस्ट्रीज तो इससे भी खुश नहीं है, वो चाह रहे थे कि ढाई सौ करोड़ से कम के टर्नओवर को मीडियम एंटरप्राइज में गिना जाए और पचहत्तर और पचहत्तर करोड़ वाला स्मॉल के लिए मांगा था। तो खैर जो भी है, एक कदम आगे बढ़ा है अभी। इसका कारण दिया वित्त मंत्री ने, फाइनेंस मिनिस्टर ने, कि स्मॉल इंडस्ट्रीज़ को ग्रो करने में डर लग रहा था, क्योंकि स्मॉल इंडस्ट्रीज़ के जो फ़ायदे होते हैं, लोन वगैरह आराम से मिल जाते हैं। आरबीआई के नॉर्म्स के मुताबिक प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का एक नॉर्म होता है। बैंक्स अपनी जो भी लोन दे रही है उसमें से 40% उनको प्रायोरिटी सेक्टर को देना है। उस प्रायोरिटी सेक्टर में एक बहुत बड़ा बेनिफिशियरी होता है ये एमएसएमई, छोटे उद्योग। तो बैंकों की 40% लोन में इनका एक शेयर, एक हिस्सा रहता है। तो यूनिट्स को ग्रो करने में डर लगता था कि अगर ग्रो कर गए, इससे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो गया, इससे ज़्यादा टर्नओवर हो गया, तो अपने को कुछ लाभ नहीं मिलेंगे जो छोटे यूनिट्स को मिलते हैं। तो तो फिर क्या करते थे, अगर कोई बड़ा कॉर्पोरेट हाउस हो गया तो वो अपनी यूनिट्स को फर्दर सब डिवाइड कर देते थे, सिस्टर कंसर्न वगैरह खोल खोल के। माने एक कंपनी है, उसकी दूसरी कंपनी, सबॉर्डिनेट कंपनी, फिर सबॉर्डिनेट कंपनी। तो ऐसे ये ये चीज़ तो हो रही थी, लोगों ने रास्ता ढूंढ निकाला था। तो गवर्नमेंट ने वो झंझट कुछ हद तक कम कर दी है। अब क्या होगा, इन इन एमएसएमईज की पुरानी डेफिनेशन में भी जो ये जितनी भी एमएसएमईज हैं उसमें से इक्यावन परसेंट रूरल एरियाज में थी और 49 परसेंट शहरी एरिया में थी। लेकिन रोज़गार का जो आंकड़ा है वो शहरी एरिया में ज़्यादा था। शहरी एरिया में 55 परसेंट रोज़गार दे रहे थे कुल कुल एमएसएमई की रोज़गार का। और जो बड़े यूनिट्स हैं, माने मीडियम यूनिट्स, एमएसएमई में बड़े वाले यूनिट्स, जो मीडियम यूनिट्स हैं वो इसमें से 99.5 परसेंट रोजगार प्रोवाइड कर रहे थे। इसमें से इन 6 करोड़ एमएसएमईज में से केवल 60 लाख गवर्नमेंट के पास रजिस्टर्ड थे, यानी इनका टर्नओवर इतना ज़्यादा था कि गवर्नमेंट को पता था कि ये एमएसएमई है। बाकी जो एकदम छोटे छोटे उद्योग रहते हैं, जो एक सिंगल पर्सन का धंधा हो गया, माने चाय वाला, सब्जी वाला, दूध वाला, एक आदमी, दो आदमी, पति पत्नी खुद मिलके दुकान चला रहे हैं, बाप बेटा मिलके दुकान चला रहे हैं, तो उनकी गिनती नहीं होती थी क्योंकि ना वो टैक्स नेट में आते थे, ना ना इनकम टैक्स में आते थे, ना जीएसटी में आते थे। तो मोटा माटी एक अनुमान था कि छः करोड़ चौंतीस लाख यूनिट्स होंगे।